नमस्कार दोस्तों आप सभी का इस नए वीडियो में स्वागत है आज इस वीडियो में जानेंगे जैपुर में घूमने की 20 मैन जगह कौन सी है आप पूरा वीडियो देखें जैपुर के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है तो बिना देरी किये हुए शुरू करते हैं पिंक सिटी के नाम से मश्हूर जैपुर को राजस्थान की राजधानी होने का भी गौरब हासिल है इस वीडियो में हम जानेंगे जैपुर में घूमने के लिए कौन-कौन सी जगह है उससे पहले जैपुर के बारे में कुछ रोचत जानकारी आपको दे देते हैं जैपुर की पहचान यहां के खूबसूरत एतिहासिक इमार्तों में गुलाबी कलर से और अपने कर्मादी इतिहास और एतिहासिक कार्णों की वजह से होती है यह राजस्थान का सबसे बड़ा और सबसे ज्यादा आवादी वाला शेहर भी है जैपुर दुनिया का एक मात्र ऐसा शेहर है जिसमें पुरानी और नई संस्कृती दोनों दिखती है जैपुर को राजा द्वारा पूरा प्लानिंग से बसाया गया था इसके चारों तरफ उंची उंची दीवारे हैं और अंदर आने के लिए साथ गेट बनाए गए थे जैपुर को भारत के गोल्डन ट्रायंगल का हिस्सा बनाया गया है इसमें भारत के मुखे रूप से तीन शहर आते हैं जिनमें दिल्ली, आगरा और जैपुर भी शामिल है इसका मतलब जैपुर भारत का वह शहर है जहां सबसे ज़्यादा गूमने के लिए देश और विदेश से टूरिस्ट आते हैं इसलिए भारत आने वाले विदेशियों में से हर दूसरा विदेशी जैपुर जरूर घूम कर जाता है चलिए आगे जानते हैं जैपुर में घूमने लायक जगह कौन-कौन सी है नमबर एक हवा में है नमबर दो सिटी पैलेस नमबर तीन अलबर्थ हॉन म्यूजियम नमबर चाड़ जंतर मंतर नमबर पांच आमेर काकिला नमबर खेजल मेहे नमबर साथ नाहरगरफोर्ट नमबर आठ बिर्ला मंदिर नमबर नो जैगर काकिला नमबर दस कनक घाटी नम्बर ग्यारह मोती डूंगरी मंदिर नम्बर बारह गोविंद डेव जी का मंदिर नम्बर तेरह गलता घाट नम्बर चौध बापु बाजार नम्बर पंद्रह चांद बावडी नम्बर सोलह वर्ल्ड ट्रेट पार्क नम्बर सत्रह चोखी धानी नमबर 18 खाटू श्यामजी मंदिर नमबर 19 भानगड का किला नमबर 20 जोहरी बाजार दोस्तों 20 जगह का नाम आपको हमने बताया इन जगह पर जैपुर आने वाले तूरिस्ट घूम कर आते हैं आपको यह जानकारी कैसी लगी? आप कमेंट के द्वारा हमें बता सकते हैं यदि आपको इनफॉर्मेटिव लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करें यदि आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर दे ऐसी ही जानकारी के वीडियो आपको हमेशा आगे मिलते रहेंगे इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं अगले वीडियो में फिर मिलेंगे थैंक यू एंड गुडबाई